Welcome to government crackers. तो आज बेसिकली हम बात करने जा रहे हैं प्रधानमंत्री के उस भाषण के ऊपर जो आज उन्होंने lockdown 4 के ऊपर दिया है, जहां पे उन्होंने बहुत ही बड़े रिलीफ पैकेज का ऐलान किया है और ये रिलीफ पैकेज जो है कई वर्गों के लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा मदददायी रहेगा। तो कौन से हैं वो वर्ग के लोग, क्या उन्होंने अपने पूरे भाषण में कहा, कैसे हमें इस देश को आगे बढ़ाना है, कैसे हमें इस वायरस से के, के साथ लड़ना है और आगे जीना है और इंडिया को भी आगे बढ़ाना है, अपने देश की गतिविधियों को, उनकी आ, उसकी आर्थिक हालत को किस तरह से सुधार किया जाए, ये सारा का सारा उन्होंने अपने भाषण में बोला है। तो उनके भाषण का आज हम आपको पूरी की पूरी जानकारी जो है वो एक एक करके समझा रहे हैं कि क्या क्या उन्होंने बेसिकली कहा। तो सबसे पहले उन्होंने बताया कि कैसे एक छोटे से वायरस ने पूरी दुनिया की जो है वो अर्थव्यवस्था और पूरी दुनिया की सूरत जो है वो बदल के रख दी है। एक छोटा सा वायरस जो है पूरी दुनिया में उलट पुलट उसने कर दी है। उसके बाद उन्होंने ये बताया कि इस वायरस की वजह से करीबन इस पूरी की पूरी दुनिया में 42 लाख लोगों की इन्फेक्शन हो चुका है, यानी 42 लाख लोग संक्रमित हो चुके हैं और करीबन करीबन 3 लाख से ज़्यादा लोगों की इसमें दुखद मृत्यु हो चुकी है। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि ऐसा जो काल आया है ये आज तक पहले कभी नहीं देखा गया, या, यानी इससे पहले इस तरह की जो घटना हुई है ये पूरी दुनिया पहली बार देख रही है, जहाँ पे एक साथ पूरी दुनिया के ऊपर ऐसा आर्थिक संकट आया है। तो ऐसे संकट के बारे में कभी किसी ने सोचा नहीं था, कभी किसी ने जाना नहीं था, ना ही कभी किसी ने सुना था। तो ये सबके लिए एक बहुत बड़ा आ, जो है वो मुसीबत का क्षण है, लेकिन हमें इस मुसीबत के क्षण में आगे बढ़ते रहना है। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि हमें इस मुसीबत के साथ हिम्मत नहीं हारनी चाहिए और आगे बढ़ते रहना चाहिए। आगे बढ़ना है, लेकिन हमें अपना ध्यान रखते हुए, अपने आसपास के लोगों का, अपने परिवार वालों का ध्यान बढ़ते हुए हमें आगे बढ़ना है और इस देश को आगे बढ़ाना है। उन्होंने इस पे भी फोकस किया कि कैसे आप जो हैं वो सेल्फ डिपेंडेंट बने, यानी सिर्फ अपने ऊपर निर्भर रहें और इस देश को भी सिर्फ उसी पे निर्भर होने के लिए कहें, यानी हमें दूसरे देशों के लिए, दूसरे देशों पर निर्भर ना होना पड़े। उन्होंने इसे एक उदाहरण के तौर पे समझाया है, जैसे उन्होंने फोकस किया है मेक इन इंडिया पे। पहले आप देखिए इस वायरस के आने पे क्या-क्या बदलाव आए। हमने पीपीई किट बनाना शुरू की, हमने N ninety five, N ninety five mask बनाना शुरू किए। इसके अलावा इस वायरस की वजह से देखिए हमारे देश में कितनी सारी चीज़ों की उत्पत्ति होने लगी। ये सारी चीज़ें पहले ना कभी भारत में हुई थी, ना कभी इस पे जोर दिया गया था, लेकिन जैसे ही ये वायरस आया, इस वायरस ने मजबूर कर दिया, क्योंकि दूसरे देशों से मदद लेना जो है वो मुमकिन नहीं था, क्योंकि हर देश में उसी तरह का संकट है और लॉकडाउन की वजह से किसी भी देश से कोई भी सामान लेना, मदद लेना, वो एक खतरे का संकेत हो सकता था भारत के लिए। तो आप देखिए आप सब लोग इसमें किस तरह से आगे आए हैं और आपने अपना जो है स्वयं काम करना शुरू किया है। तो इसी वजह से उन्होंने फोकस किया है कि आपको खुद पर ही निर्भर होना है और इस देश को भी उसी तरह उसी रास्ते पर लेके जाना है।
फिर उन्होंने कहा कि हम किस तरह से अपनी प्रोडक्ट की क्वालिटी, हम अपने सामानों की क्वालिटी को अच्छा कर सकते हैं और एक अच्छे सप्लाई चेन को मजबूत कर सकते हैं, एक अच्छी सप्लाई चेन बना सकते हैं, ताकि जो है आगे आज जो है हमें उस सप्लाई चेन ने बताया है। उन्होंने ये भी बताया कि इंडिपेंडेंट होने के लिए यानी स्वयं निर्भर होने के लिए हमें किन-किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। उन्होंने पांच पिलर्स की बात की, यानी हम एक ऐसी इकोनॉमी बनाएं जिससे ये देश तरक्की पे जाए। उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की, ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर बने जो कभी किसी देश ने देखा ना हो। उन्होंने सिस्टम की बात की, सिस्टम में बदलाव आने चाहिए, जिस सिस्टम में जो कि सिस्टम जो होना चाहिए वो टेक्नोलॉजी, यानी जिस तरह से आज की देश आज टेक्नोलॉजी बढ़ रही है उसी तरह हमारे देश की टेक्नोलॉजी बढ़नी चाहिए और ज़्यादातर काम जो है वो टेक्नोलॉजी बेस्ड, टेक्नोलॉजी पर निर्भर होने चाहिए, ताकि अगर इस तरह का आगे कभी कोई भी संकट आता है तो हमारा देश जो है इतना सक्षम हो कि उससे लड़ाई कर सके। साथ ही साथ हमारे देश की जनसंख्या, डेमोग्राफिक्स, हमारे देश की जनसंख्या जो है वो एक अच्छा, एक अच्छे तरीके से इसमें कारगर साबित हो सकती है। कैसे? क्योंकि हमारे देश में जो यंग लोग हैं, इतने टैलेंटेड लोग हैं, बाकी देशों के मुकाबले हम इस वजह से अच्छा कर सकते हैं अपने देश को आगे बढ़ाने के लिए, क्योंकि हमारे देश में जितना टैलेंट है, जो यंगस्टर्स हैं, अच्छे अच्छे अलग अलग आइडियाज़ के साथ आते हैं। आप देख रहे हैं इस वायरस के सिचुएशन में, इस लॉकडाउन के सिचुएशन में कितने यंगस्टर्स, कितने सारे रिसर्च चल रहे हैं, कितनी नई नई चीज़ें बनाई जा रही हैं, नए बिजनेस स्टार्ट हो रहे हैं, नए स्टार्टअप्स स्टार्ट हो रहे हैं, लोग एक दूसरे की कितनी मदद कर रहे हैं। तो उसी को बेसिकली हमें आगे बढ़ाते जाना है, एक सही दिशा उसे देने की ज़रूरत है और हमें अपने प्रोडक्ट्स की बेसिकली डिमांड बढ़ानी है। डिमांड पूरी देश और पूरी दुनिया में हमें अपनी डिमांड बढ़ानी है, यानी स्वयं निर्भर होके हमें ऐसी चीज़ें बनानी है जिसे ना सिर्फ ये देश में जिसकी मांग रहे बल्कि पूरी दुनिया जो है भारत से उस चीज़ की मांग करे, ताकि जो हमारा इस समय का जो नुकसान हुआ है उसे हम पूरा कर सकें। साथ ही उन्होंने बहुत बड़े रिलीफ पैकेज की भी घोषणा की है इंडिपेंडेंट इंडिया के लिए, यानी स्वयं पर निर्भर, स्वयं निर्भर देश बनाने के लिए उन्होंने करीबन बीस लाख बीस लाख करोड़ रुपए का रिलीफ पैकेज जारी किया है, जो कि पूरे इंडियन जीडीपी का 10% है। हमारे आर्थिक जो इंडियन जीडीपी है उसका 10% है ये ये जो आर्थिक पैकेज है। और ये बेसिकली फोकस करने वाला है लैंड पे, लेबर पे, लिक्विडिटी पे एंड लॉस पे, ताकि हमारे पूरे भारत को एक नई दिशा मिल सके। कल से जो है आने वाले कुछ दिनों के लिए फाइनेंस मिनिस्टर इस आर्थिक पैकेज को एक एक करके आपको समझाएंगी और एक एक करके उन वर्गों के बारे में बताएंगी जिनके लिए ये पैकेज जो है राहतकारी रहेगा और उन बिजनेसेस के लिए, उन स्टार्टअप्स के लिए, उन यंगस्टर्स के लिए जो इसमें हेल्प करने वाले हैं इंडिया की सेल्फ सस्टेन होने में।
आगे चल के ऐसे बहुत सारे रिफॉर्म्स में बहुत सारे चेंजेस आने वाले हैं, बहुत सारे नए नियम लागू होने वाले हैं। वो नए नियम जो होंगे वो आपके कृषि के क्षेत्र में होंगे, एग्रीकल्चर फील्ड में होंगे, टैक्स को लेके होंगे जो हम टैक्स देते हैं, हमारे फाइनेंस सिस्टम में होंगे, ह्यूमन रिसोर्स में होंगे और ग्लोबल सप्लाई चेन में बहुत सारे चेंजेस। यानी अब आप मान लीजिए इस वायरस के बाद हमारी ज़िंदगियाँ बदलने वाली हैं। अगर सिस्टम शुरू होगा तो बहुत सारी चीज़ें बदलेंगी। तो हमें आ, हर चीज़ को जानना है, हर चीज़ को समझना है और उसका सही दिशा में सदुपयोग करना है ताकि हम खुद भी आगे बढ़ें और अपने हम देश को भी आगे बढ़ाएं। उसी तरह उन्होंने एक और बात पे फोकस किया और एग्जाम्पल दिया, जैसे हम हम हमेशा जो हैं वो शौकीन रहते हैं ब्रांडेड प्रोडक्ट्स लेने में, हम हमेशा बाहरी कंपनियों के प्रोडक्ट्स को लेते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे दिवाली में आप देखिए हम चाइना से हम चाइना के एलईडी लाइट्स लेते थे, मगर उसके बाद जब हमने दिए जलाना शुरू किए तो उससे दो फ़ायदे हुए। एक तो हमारे हमारे देश का पैसा हमारे देश में रहा और उससे जो कितने सारे लोग बेरोज़गार थे उनकी रोज़गारी मिली और ये एक तरीके से हमारे कल्चर को भी रिच करता है। तो उसी तरह उन्होंने फोकस किया कि जो हमारी लोकल मार्केट है, लोकल मैन्युफैक्चरिंग है, आज इस लॉकडाउन के टाइम पे उसी लोकल मार्केट ने हमारी मदद की है। तो हमारे फ़र्ज़ बनता है कि जो हमारी लोकल मार्केट है, जो हमारी लोकल सप्लाई चेन है, हम उसको इम्पोर्टेंस दें, ना कि जो हम बाहरी देशों से या बाहर के जो सामान है उसके बारे में हम उसको हम उतनी इम्पोर्टेंस दें और हमारी जो लोकल प्रोडक्ट्स हैं उनको हम ख़रीदें, उन्हें हम इस्तेमाल करें, दूसरों को भी इस्तेमाल करने के लिए बोलें और ये लोकल प्रोडक्ट ही जो है ये ग्लोबल बन जाएगा एक दिन। क्योंकि जो ग्लोबल प्रोडक्ट आज हम ले रहे हैं, जो नामी नामी प्रोडक्ट्स हम लेते हैं, वो भी कभी लोकल थे, मगर वहाँ के लोगों ने इतनी जो है वो वहाँ के अपने देश की हेल्प की कि आज वो प्रोडक्ट ग्लोबल है। जैसे उन्होंने एग्जाम्पल दिया खादी का, खादी कोई नहीं जानता था, लेकिन आज की डेट में खादी जो है वो एक ब्रांड बन चुका है। क्यों? क्योंकि प्रधानमंत्री ने इस पे फोकस किया, इसका प्रचार किया और उसके बाद हम सब ने भी खादी के सामान लेना शुरू किया। तो खादी जो हमारे अपने देश का है वो एक ब्रांड बन गया और आज ग्लोबली जाना जाता है। उसी तरह पतंजलि जो हमारे अपने देश का है, आज वो ग्लोबली एक ब्रांड जाना जाता है। इसी तरह हमें हर चीज़ को लोकली उठा के उसे ग्लोबली बनाना है। और lockdown 4 पे उन्होंने बहुत बड़ी बात कही। lockdown 4 जो है बेसिकली वो शुरू होगा, लेकिन किस तरह से शुरू होगा, कैसे शुरू होगा, उसकी गाइडलाइंस जो हैं वो राज्य के मुख्यमंत्री ही देंगे, क्योंकि अभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने आ, लोकल जनता से सुझाव मांगे हैं। तो सुझाव के ऊपर उसके बारे में सोच के समझ के जो है राज्य के मुख्यमंत्री वो जो हैं डॉक्टर्स की टीम के साथ, एक्सपर्ट्स की टीम के साथ और साथ ही साथ लोकल जनता के साथ उनके विचारों को ध्यान में रखते हुए लॉकडाउन 4 को किस तरह से रखना है, क्या उसमें रियायतें मिलेंगी, क्या छूट मिलेंगी, ये पूरी की पूरी जानकारी आपको 18 मई से पहले मिल जाएगी। तो फिलहाल ये बहुत बड़े संदेश था लॉकडाउन 4 के ऊपर जो आज प्रधानमंत्री ने जी ने कहा है। और ऐसी अपडेट्स जानने के लिए आप सब्सक्राइब करिए govt crackers को और विजिट करिए हमारी वेबसाइट www.governmentcrackers.com पर। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।